हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को bijganit ka bhag सिखाएंगे कि आप किसी भी संख्या या अक्षर का bijganit ka bhag जो होता है किस तरीक़ा से दिया जाता है। फ्रेंड्स, आपके सामने एक क्वेश्चन हम लिए हैं कि बारह यक्स पे तीन पावर है, वाई पे दो पावर है और इसमें भाग देना है माइनस चार एक्स वाई का, माइनस चार एक्स वाई का भाग देना है। तो भाग देने से पहले कुछ आपको बेसिक कंसेप्ट बताते हैं। देखिए बेसिक कंसेप्ट होता क्या है, इसमें देखिए आपको कहीं पे आपको लिख के मिलता है two X Y. Two X Y का मतलब क्या होता है? टू एक्स वाई का मतलब होता है कि दो गुणे एक्स गुणे वाई होता है, इसका मतलब यही होता है। यदि आपको कहीं पे पावर मिल जाता है तीन घात, यानी तीन पावर मिलता है, तो इसका अर्थ क्या होता है कि यक्स गुणे यक्स गुणे यक्स होता है, ठीक है। यदि आपको कहीं पे आपको मिल जाता है कि तीन एक्स पे चार और वाई पे दो पावर, इस तरीक़े से कहीं आपको लिखा मिलता है, तो इसका तात्पर्य क्या होता है? इसका तात्पर्य यही होता है कि तीन गुणे यक्स पे कितना है, चार है, यानी कि यक्स चार बार गुणा में है, यक्स चार बार गुणा में लिख लीजिए, ठीक। और वाई स्क्वायर का मतलब है वाई कितने बार है, दो बार है गुणा में, वाई दो बार। यदि आपको ये बात कंसेप्ट पता चल गया होगा तो आप इसका भाग दे लेंगे। चलिए भाग देते हैं। आपके सामने ये क्वेश्चन है, तो इसका भाग कैसे देंगे, देखिए बहुत सिंपल है। इसको लिखिए बारह एक्स पे तीन वाई स्क्वायर में भाग देना है कितना का, माइनस चार एक्स वाई का, ठीक है। तो भाग देने का तात्पर्य यही है कि बारह एक्स पे तीन है, देखिए एक्स पे तीन वाई स्क्वायर, इसका भाग कितने में जितना देना है उसको हर में लिख लीजिए, माइनस चार एक्स वाई, ठीक है। इतना जब हो गया तो इसको जैसे आपको ऊपर बताएं उसी तरह इसका विस्तार कर लीजिए। विस्तार कैसे करेंगे, देखिए बारह गुणा यक्स कितने बार है, तीन पावर है, तीन बार गुणा कर दीजिए, यक्स गुणे यक्स गुणे यक्स तीन बार हो गया, और गुणे वाई कितने बार है, दो बार है, तो वाई दो बार कर दीजिए और अपान। इसी तरह माइनस चार है और गुणा एक्स गुणे वाई कर लीजिए। देखिए वाई से वाई एक दूसरे से कैंसिल आउट हो रहे हैं, यक्स से यक्स कैंसिल आउट हो रहा है, चार के एम चार, चार तीन बारह, ऊपर आपका बच कितना रहा है अंश में, अंश में देखिए तीन गुणे एक्स गुणे एक्स गुणे वाई बच रहा है और नीचे सिर्फ माइनस एक बच रहा है, ठीक, देख लीजिए माइनस एक बच रहा है। अब गुणा देखिए, अब इसको कैसे लिख सकते हैं, यक्स कितने बार है, दो बार है, तो यक्स पे पावर दो कर दीजिए, वाई कितने बार, वाई एक बार है और माइनस एक है। माइनस जब नीचे होता है तो माइनस को ऊपर ले जाइए, जब माइनस को ऊपर ले जाएंगे तो माइनस तीन एक्स स्क्वायर वाई, यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए माइनस तीन एक्स माइनस तीन एक्स स्क्वायर वाई, यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को भी इसी तरह सॉल्व करते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। बहुत सिंपल होता है फ्रेंड्स भाग देना। जैसे आपका है कि अट्ठाईस यक्स पे सेवन, देखिए अट्ठाईस यक्स पे सेवन वाई पे फोर, इसमें भाग देना है आपको माइनस सात एक्स पे तीन घात है वाई पे दो घात है। ठीक है, इसी का आपको भाग देना है। तो देखिए पहले इसको सर्वप्रथम क्या करेंगे कि लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, अट्ठाईस यक्स पे सेवन वाई पे फोर अपान माइनस सात यक्स पे तीन वाई पे दो पावर है। अब इसको विस्तार से लिख लीजिए, जैसे बताएं उसी तरह। देखिए अट्ठाईस लिखिए और गुणा में क्या लिखेंगे, यक्स सात बार है तो यक्स सात बार लिख लीजिए, एक दो तीन और चार हुआ, ये पाँच हुआ, ये छः हुआ, ये सात हुआ। अब उसके बाद वाई को लिखिए, वाई कितने बार है, चार बार है तो वाई को चार बार लिखिए। देखिए यहाँ पे दिखाते हैं वाई को कितने बार लिखेंगे, चार बार लिखिए तो वाई, अब यहाँ पे जगह नहीं तो नीचे लिख देते हैं, वाई चार बार है तो वाई चार बार लिख लीजिए। और इसके अपान, पूरे के अपान देखिए माइनस सात है और यक्स तीन बार है तो यक्स तीन बार लिखिए, यक्स तीन बार लिख लिए। वाई कितने बार है, वाई दो बार है तो वाई दो बार लिखिए, गुणा में लिख लिए। अब क्या करते हैं, एक दूसरे से कैंसिल आउट कीजिए। देखिए यक्स से एक यक्स कटेगा, एक यक्स से एक यक्स, एक यक्स से एक यक्स। वाई से देखिए, वाई से ये वाई कटा, वाई से ये वाई कटा। अब सात के सात, सात चौक को अट्ठाईस। अब जितना बच रहा है यहाँ पे लिखिए आप, चलिए लिखते हैं। यहाँ पे आपका चार बच रहा है, यक्स यहाँ पे चार बार बच रहा है, तो यक्स गुणे यक्स गुणे यक्स गुणे यक्स। वाई कितने बार बच रहा है, वाई दो बार बच रहा है तो वाई दो बार लिख लीजिए। और अपान देखिए नीचे कितना माइनस वन बच रहा है। देखिए जब नीचे माइनस वन बच रहा है तो चार यक्स कितने बार, एक दो तीन चार, तो यानी कि यक्स पे चार पावर होगा। वाई कितने बार है, दो बार है तो वाई पे दो पावर होगा, बटा के माइनस एक। जब माइनस एक का देंगे तो माइनस कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो माइनस कितना हो जाएगा, चार एक्स पे चार पावर वाई स्क्वायर, यही आपका आंसर होगा। तो फ्रेंड्स इस तरीक़ा से हम bijganit ka bhag सिंपल तरीक़ा से देते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.